हमारे नीचे सारे लोग चोर हैं और मैं मैं चोरों का सरदार हूं। यह कृषि मंत्री सुधाकर सिंह का बयान बहुत चर्चा में आया था। हालांकि इस पर बहुत राजनीतिक लीपा पोती हुई थी। उसके बाद सुधाकर सिंह ने कहा था कि मुख्यमंत्री के कृषि रोड मैप से किसानों का किसानों में खुशहाली आई है और किसान में जो पारंपरिक जो अनाज का उत्पादन तो बढ़ा ही है और दूध अंडा की जो सपोर्टिंग जो खेती होती है उसकी भी बढ़ोतरी हुई है। लेकिन ये हकीकत क्या है, किसान जब ब्लॉक से विभाग से जाता है अपनी खेतों में आमदनी बढ़ाने के लिए, उपज बढ़ाने के लिए, तो उसे कोई बीज रिकमेंडेशन किया जाता है जिस पर लाखों करोड़ों रुपए टैक्स के खर्च होते हैं उस बीज को डेवलप करने में। और बिहार के किसानों को एक बीज मुहैया कराया गया था। देखिए रसीद है एम टी यू सत्तर उनतीस। कहा गया था कि इसके जो प्रजाति है जिसे नाटी मंसूरिया बोलते हैं देहात में, उसको लगाने से किसान को 18 क्विंटल के दर से उपज होगी। लेकिन स्थिति क्या है कि आज इन किसानों को देखिए, किसान हाथों में धान लिए हुए आंदोलन के तैयारी में है। यह जो पौधा देख सकते हैं आप, इस पौधे को यही है नाटी मंसूरिया। यह किसे कहा गया है कि इससे बहुत उपज होगा, लेकिन बिना खाद का भी उपज होगा। खाद तो नहीं डाला गया, चूंकि हम आपको बता दें कि यह इलाका जो है औरंगाबाद जिले के दाऊदनगर हसपुरा ओबरा का इलाका धान का कटोरा कहा जाता है। यहाँ कहा जाता है कि कहीं अगर उपज नहीं होगा तो हसपुरा दाऊदनगर के इलाके में धान की खेती कोई माई का लाल नहीं रोक सकता। इसका भौगोलिक स्थिति ऐसा है, प्राकृतिक रूप से इतना संपन्न है। लेकिन फल किया है, इनके चेहरों को देखिए, जो इस फसल को लगाने लगाकर अपने बाल बच्चे का पेट पालने के लिए और अपने उज्जवल भविष्य के लिए सरकार की बातों पर भरोसा किया था, लेकिन बहुत बड़ा घोटाला बिहार में हो, हो गया है। वो बीज घोटाला के नाम से जाना जाएगा, बाद में आपको पता चलेगा। और इन किसानों की शिकायत का है क्या है, हम इनसे बात करेंगे। महाशय, आपका नाम क्या है?
हमारा श्रीनिवास शर्मा नाम है।
आप ये हाथ में धान का फसल, इसको तो खेत में होना चाहिए था, इसको उखाड़ कर आप यहाँ क्यों लाए हैं?
लाए हैं अपना दुखड़ा सुनाने के लिए। सब फूट गया है पहले ही, समय से पहले फूट गया ये सब।
क्या दुखड़ा है? हर्ज क्या है, समय से पहले फूट गया तब किसानी हमको जानते नहीं है।
न जा अथी जी हो गए है एकरा सब।
पहले उपज हो गया तो ज्यादा ना फायदा है कि जल्दी उपज हो गया।
जल्दी
नहीं सर, सब पी गया है, पिहुका है सब पी।
नहीं सर, सब धान खेत में ही रह जाता।
देखिए, सिर्फ ये, ये जी जी, जिसको कहते हैं भ्रूण हत्या, प्रीमैच्योर डिलीवरी, वही हुआ है इस धान के बीज के साथ। क्या हुआ है कि पहले निकल गया है लेकिन इसमें अंदर दाने नहीं हैं। कहने का मतलब यह है पिहुआ पिहुका पी गया है।
पिहुका जो पी गया है।
और देखिए किसान हैं हमारे साथ कौशल शर्मा जी, हम आपको जानते हैं चूंकि आप राजनीतिक रूप से भी ब्लॉक में आना जाना रहता है, क्या यह बात सही है कि इसको प्रेस किया गया था इस बीज को लेने के लिए?
प्रेस बहुत बड़े पैमाने पर किया गया था। जिला कृषि पदाधिकारी और प्रखंड कृषि पदाधिकारी तथा कृषि सलाहकार ने आदेश दिया था, सलाह नहीं आदेश के रूप में कहा था कि अगर जो किसान इस धान को ब्लॉक से नहीं उठाएंगे उनको किसान सम्मान योजना की राशि बंद कर दी जाएगी, किसान रजिस्ट्रेशन रद्द कर दिया जाएगा और बिस्कोमान से खाद मुहैया नहीं कराया जाएगा। हम लोग लाचार होकर वहाँ से उठाए और यहाँ के भरण पोषण करने के लिए तमाम किसान ने धान को उठाया और जो धान का बिचड़ा हुआ, क्योंकि यह 30 नवंबर से 10 दिसंबर तक निचला स्तर का ही खेती है, ज़मीन यहाँ उपजाऊ है लेकिन निची स्तर की है और पानी लगा रहता है। तो 10 दिसंबर तक यहाँ पानी खेत में रहता है और 10 दिसंबर से पहले यह काटना संभव नहीं है। इस स्थिति में यह निश्चित तौर पर फूट जाएगा और किसान की जो स्थिति है आत्मदाह और आत्महत्या करने की स्थिति हो जाएगी, क्योंकि किसान क्रेडिट कार्ड का भी पैसा बाकी है। हम लोग बैंक को ऋण नहीं दे लौटा पाएंगे, जिसकी स्थिति में बैंक आकर पुलिस के साथ ज्यादती करेगी और हम लोग आत्महत्या करने के लिए मजबूर हो जाएंगे।
किसान गोष्ठी और कृषि चौपाल और रिसर्च वैज्ञानिक आते हैं, इलाके की मिट्टी जांच करते हैं, इसकी भौगोलिक स्थिति देखते हैं, उसके अनुसार यह निर्धारित किया जाता है कि कौन सा बीज किस इलाके में लगाया जाएगा तो बढ़िया उपज होगा। लेकिन जैसा किसान बता रहे हैं कि यहाँ की भौगोलिक स्थिति यह है कि जब फसल हम बोते हैं तो टाइमिंग का कुछ ख्याल रखा जाएगा और विभाग यह बताया है कि यह जो बीज है, यह बीज है यहाँ के लिए काफी मुनीफ रहेगा और इसी से खेती होगी और ज़्यादा उपज मिलेगा। लेकिन ज़मीनी हकीकत यह है कि न अभी तक इस जो अभी इसको रहना चाहिए था गाभ में और इसमें दाना पुष्ट पुष्ट होना चाहिए था, यह लंबा हो गया है और उसके बाद जब काटने की बारी आएगी तब तक यह कि सूख कर खेत में गिर जाएगा। यही स्थिति है ना किसान जी?
जी सर, है यही स्थिति है और वह गिर जाएगा।
हाँ, गिर जाएगा। तो आप समझिए, लोग जब कहा जाता है किसान को, वैज्ञानिक को खेतों में दौड़ने के लिए किसान सलाहकार यहाँ हर प्रखंड में हर पंचायत के लिए डिप्यूट हैं, तो वो बैठकर काम करते हैं। और मंत्री ने ठीक ही कहा था कि हमारे नीचे सारे चोर हैं और चोरों के सरदार मैं ऊपर बैठा हुआ हूं। क्या यह बात मंत्री जी का सही था?
एकदम सेंट परसेंट।
सेंट परसेंट सही है।
इस घटना के बाद तो ऐसा लग रहा है।
एकदम सामने बीत गया हम लोग पर। अब का मेरा नाम सुनील दत्त मेहरा है, अढ़ाई बीघा में ही लगाए हैं।
क्या नाम है आपका? अढ़ाई बीघा में लगा।
अच्छा सुनील दत्त जी सुनील दत्त जी मेरा ये सवाल है कि किसानों ने
अढ़ाई एक
क्या सर देखिए ना ये तो
आवेदन जिला में दिया लेकिन
जी।
तीने को बलिए फूटल है।
क्या उस पर कार्रवाई हुई या मीडिया में जब हम लोग बात लाए तब कार्रवाई हुई?
मीडिया में जब आप लोग निकाले तब हुई।
आप लोग तीन चार दिन पहले आवेदन दिए थे।
हाँ तो उसके आवेदन दिए तो कृषि सलाहकार आए।
देखिए ना सर तीन गो है फूटा हुआ तीन गो।
अब हम लोग का फ़ोटो
तीन गो है और आधा में सर ऐसी ही है आधा। देख लीजिए ये देखा देखा जाए सर। ये देखा जाए कि मतलब तीन गो फूटा हुआ है और बाकी सब ऐसी है ये है।
क्या नाम है आपका?
मदन लाल नाम है मेरा। और हम भी और हम भी लगाए हैं ये खेत में।
कितना रकबा में आप इसको लगाए हैं?
लगाए करीब डेढ़ बीघा में लगाए हम।
डेढ़ बीघा में क्या उम्मीद था, कितना उपज हो जाता है इससे?
वो पता मतलब लगता है कि पंद्रह सोलह क्विंटल होता लेकिन कहाँ हुआ ये सब तो लग रहा है कि तगी है ये सब।
तो अब पैसा
और आप अढ़ाई बीघा में लगाए हैं तो आप अढ़ाई एकड़ में वहां कितना उम्मीद था उपज होने का?
अढ़ाई एकड़ अढ़ाई जी। हम हम लोग के हर साल होता है एक एकड़ में पच्चीस क्विंटल, बीस क्विंटल, बाईस क्विंटल।
कितना नुकसान हुआ होगा? एक मान लीजिए अढ़ाई एकड़ में आपने लगाया पैसा के रूप में कितना नुकसान हुआ आपको?
अभी तो हंड्रेड परसेंट ना नुकसान है सर। सुन लीजिए सर, ये सर्वविदित है।
तो नुकसान देखिए ना सर तीन गो है तो नुकसान नुकसान है।
सुन जाए, ये सर्वविद ये सर्वविदित है कि हथिया नक्षत्र में धान में जीव पड़ता है और उसके पहले ही फल गया।
अब देखिए, जो किसान जब फसल लगाता है तो उसके साथ उस साथ में उसके सपने होते हैं, बेटे को एमबीए करवाना है, इंजीनियरिंग करवाना है, स्कूल भेजना है, बिटिया की शादी करनी है। तो अब समझिए कर्ज भी चुकाना होता है। तो देखिए किसान के चेहरे मुरझाए हुए हैं कि कैसे होगी बिटिया की शादी, कैसे पढ़ेगा मेरा बच्चा, हम क्या खाएंगे और जो कर्ज हो गया है उस कर्ज को हम कैसे जुटाएंगे। तो ये इसके जो दोषी अधिकारी हैं उनसे भी बात करेंगे, लेकिन हम चलते हैं खेतों की ओर। पहले खेतों का हाल देखना चाहेंगे कि खेत की स्थिति क्या है। आप किसानों के चेहरे पर दिखाइएगा, थोड़ा देख लीजिए। इन किसानों हाथों में धान लेकर चल दिए हैं, अब खैर नहीं है उन लुटेरों की। आखिर इस किसान जब करेगा क्या, जब इनके खेत जो पूंजी मारी गई है तो इस पूंजी की भरपाई अब कौन करेगा? तो सरकार अगर देख रहे हैं तो सरकार, आप सुनिए, इन किसानों के चेहरे पर खुशहाली लाइए और जो भी नुकसान हुआ है इनकी भरपाई किया जाए।
सरकार से जो किसानों ने बीज खरीदा उसकी बदतर स्थिति ये देखिए, किसान आज हाय तौबा कर रहे हैं, उनका सब कुछ लूट गया उनकी। और बदतर स्थिति ये रही कि किसानों ने एक सप्ताह पहले आवेदन दिया और कोई सुनवाई नहीं हुई। जब लोकल पत्रकारों ने इसे अखबारों में जगह दी तब जाकर के कार्रवाई हुई। देखिए पैसे से बीज खरीदा गया है बाजार से। हम किसानों से बात कराते हैं कि देखिए वो क्या दोनों में अंतर बताते हैं कि जो खरीदा गया है ये बाजार से आप खरीदे हैं।
जी जी जी।
ये अढ़ाई तीन फीट के है सर, ये अढ़ाई तीन।
तीन फीट के है छः फीट के हो गया है आज।
ये बाजार में कितना पैसा लगा था खरीदने में?
ये तो साठ रुपये किलो लिए हुए थे सर।
और फ्री में मिला तो बर्बाद हो गए।
बर- बर्बाद में एको पैसा।
अभी आप देख लिया, इधर तो पैसे से खरीदा हुआ है साठ रुपये किलो वाला, और यहाँ देखिए ये पैंतीस रुपये किलो वाला है जो सरकारी बीज निगम द्वारा दिया गया है। हम आपको बता दें कि पैंतीस रुपया में अनुदान कितना है, तो पैंसठ रुपया अनुदान है, मतलब सौ एक सौ बीस रुपये किलो है। तो हमारे टैक्स के पैसे से इन अनुदान मिलता है। और जो बड़े-बड़े बीज उत्पादक होते हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियां होती है, जो सप्लायर होते हैं, उनको टैक्स का पैसा अनुदान के रूप में दिया जाता है। हालांकि हम कहेंगे सरकार कभी भी बीज खरीदने के लिए किसानों के खाते में अनुदान का पैसा नहीं डालता है, क्योंकि पहले भी बताए थे ऊपर से नीचे तक सेटिंग चलता है। बड़ी-बड़ी कंपनियां जो हैं अधिकारियों के पास जाते हैं, सेवा शुल्क देकर अपना बीज पास करवा लेते हैं और उसका नतीजा हुआ है उनका बिल और बीज तो पास हो गया, लेकिन किसान के सामने इनका बीज फेल हो गया है। तो हम बात करेंगे उन अधिकारियों से जिनकी नींद इनके आवेदन से टूटा है। हालांकि अंदर की बात कुछ और है, हजारों आवेदन को दबाकर रख दिया गया। जब बातें मीडिया में आई तो फिर आनन फानन में सभी को आवेदन का आवेदन को एक्सेप्ट किया गया है और आज पटना से दाऊदनगर तक की दौड़ लगी हुई है, लेकिन न्याय मिलता है कि नहीं मिलता है इस पर भी हम नजर रखेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ। मैं अभय कुमार, हमारे साथ हमारे सहयोगी उपेंद्र कश्यप।